जहिन दोस्तों, मेरा नाम है आशे शुक्ला और My India My Development Channel में आपका स्वागत है दोस्तों, आज हम बात करेंगे टिशू पेपल मेकिंग मशीन के भारे में टिशू पेपल, इसकी डिमांड दिन प्रती दिन बढ़ती जा रही है चाहे आप किसी मॉल चले जाओ, होटेल चले जाओ, शौप चले जाओ, या फिर छोटे बोटे ढबे पही क्यों न चले जाओ हर जगे आपको टिशू पेपल नज़र आता है टिशू पेपल की डिमांड दिन प्रती दिन बढ़ती जा रही है तो ये सही टाइम है टिशू पेपल की बिजनस को स्टार्ट करने का आईए अब देखते हैं कि टिशू पेपल की बिजनस में इन्वेस्मेंट कित्ती लगती है देखने में आपको इन्वेस्मेंट जादा लगेगी इसकी जो मशीन है वो लगबग 5 लाग से लेके तो 7-7.5 लाग तक की आती है सुनने में ये मशीन काफी महंगी लग रही है लेकिन गवर्मेंट की तरफ से भी इसमें काफी लोन साविलेबल है गवर्मेंट इसमें 80-85% तक के लोन देती है इसलिए लोन की टेंशन नहीं है ये बिजनस को शुरू करने के लिए एरिया भी जादा लगता है यदि पॉसिबल होता है तो आपको किसी हलपर की भी ज़रूत लगेगी क्योंकि युनिट को आप जला पाओगे और उस हलपर के द्वारा आप इसमें बहुत से काम करवा सकते हो इस बिजनस को स्टार्ट करने के लिए लगबग आपको 10 लाग तक की इंविस्टमेंट लग सकती है बिजनस थोड़ा कॉसली है लेकिन बिजनस का प्रटेंशल बहुत ज़ादा अच्छा है आपको टीशो पेपर बनाने के बाद उसकी सही तरीके से ब्रैंडिंग करने होगी उसकी सही तरीके से पैकेजिंग करने होगी उसे कोई अच्छे तरीके कर नाम देना होगा उसकी packaging करने के बाद उसकी सही तरीके से marketing करने होगी local level पर आप बहुत अच्छे तरीके से इसकी marketing कर सकते हैं कई malls है, hotels है, जहाँ पर tissue paper की ज़्यादा demand होती है आप वहाँ पर एक बहुत अच्छा relationship बना सकते है वहाँ बनाने के बाद वहाँ के orders के हिसाब से आप अपने tissue paper create कर सकते हैं तो दोस्तो ये भी एक बहुत ही potential वाला business है थोड़ा costly है, लेकिन बहुत अच्छा potential है अब रही बाद इसके end level पर success की तो इसमें ऐसी कई companies है, जो आज end level पर बहुत successful इस business को run कर रहे हैं तो दोस्तो ये बहुत ही high potential वाला business है इसे जरूर start करें, लेकिन यदि अगर आपके पास में ज़्यादा investment की तैयारी हो या ज़्यादा जगा हो, तो ही इस business को आप start कर सकते हैं तो दोस्तो आज के business information में इतना ही, हम रोज मिलेंगे एक नए business information के साथ तब तक के लिए हमें जरूर और जरूर subscribe कीजिए और bell बटन तो जरूर धबाईए ताकि आपको regular नई updates मिलती रहें तब तक के लिए one day matter